Hello friend, naturopathy clinic में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एल्बो की समस्या का कैसे हम ट्रीटमेंट करेंगे। self treatment, घर पर बैठे ट्रीटमेंट, बिना दवाई के हम अपनी एल्बो की समस्या को ठीक कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आइए हम जान लेते हैं कि हमारे हाथों में कहाँ पे वो पॉइंट है जिस पे हम अपने एल्बो की समस्या को ट्रीटमेंट देके ठीक कर सकते हैं। तो हम आएंगे अपने लेफ्ट हैंड का, मैं बता रही हूँ। तो लेफ्ट हैंड में ये जो इंडेक्स फिंगर है, इंडेक्स फिंगर में ये जो सेकेंड जॉइंट है, यहाँ पे है हमारे एल्बो का कॉरेस्पॉन्डेंस। जो ये ये जो सेकेंड जॉइंट है ये हमारे एल्बो को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि seed therapy अप्लाई करना है। Seed therapy अप्लाई करने से पहले आपको यहाँ पे ऐसे ऐसे हल्के हाथों से आपको अपने पॉइंट को, जो मैंने सेकेंड जॉइंट बताया उस पर ऐसे ऐसे पॉइंट को स्टिमुलेट करना है। ये बाई लेटरल है, दोनों हाथों में। तो आप ऐसे ऐसे करके इस पॉइंट को पहले स्टिमुलेट करिए। उसके बाद आपको इस पर seed therapy अप्लाई करना है। Seed therapy के लिए आपको मेथी का दाना चाहिए। आप देख सकते हैं मेथी का दाना मैंने लिया और पेपर टेप चाहिए। तो पेपर टेप पे आपको मेथी का दाना ऐसे लगा लेना है। मेथी के ऐसे पट्टी बनानी है। इस मेथी के पट्टी को आपको ये जो मैंने बताया था कि इंडेक्स फिंगर का ये जो सेकेंड जॉइंट है, यहाँ पे हम इसको ऐसे लगा देंगे मेथी की पट्टी को। अब देख लीजिए मेथी की पट्टी को मैंने लगा दिया। तो ऐसे लगाना है। ये बाईलेटरल है, आपको दोनों हाथों में लगाना है। अगर पेपर ओवरलैप होता है तो कोई इशू नहीं है। अगर एक पेपर एक के ऊपर ऐसे चढ़ गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ऐसे लगा के रखिए। आप टेप लगाने के बाद अपने थोड़े हर पंद्रह बीस मिनट बाद आप इसको ऐसे ऐसे प्रेशर देते रहिए। प्रेशर देने से क्या होगा कि ये पॉइंट स्टिमुलेट होता रहेगा, तब आपके एल्बो की समस्या ठीक हो जाएगी। इसके बाद हमको क्या करना है, आना है पिछली साइड अपने हाथ के। तो पिछले हिस्से मैंने ये किडनी का कॉरेस्पॉन्डेंस बताया, ये किडनी को रिप्रेजेंट करता है ये एरिया हमारा। तो इंडेक्स फिंगर के यहाँ पे मैंने देखिए किडनी का ऐसे बनाया है कि यहाँ पे किडनी है लोकेशन, और ये पिंकी फिंगर के यहाँ पे किडनी का ये। तो इस पर आपको क्या करना है, क्लस्टर मैग्नेट लगाना है। पेपर टेप पे आपको क्लस्टर मैग्नेट लेना है, जो एक साइड से ऐसा दिखता है और दूसरी साइड से ये ब्लैक दिखता है। आप देख सकते हैं ऐसे दिखता है। तो ये जो मैंने किडनी का बनाया है इमेज, इस पे इस पे इस पे आपको लगा लेना है। ये भी बाईलेटरल है, ये भी आपको दोनों हाथों में लगाना है। तो आप दोनों हाथों में लगाइए इसको। अगर ऐसे लगाना है, एक तो seed therapy और दूसरा ट्रीटमेंट है मैग्नेट थेरेपी, जो हमारा किडनी का एरिया है यहाँ पे आपको लगाना है। अगर आपके पास मैग्नेट नहीं है तो आप क्या करेंगे कि उसके लिए हमको चाहिए राजमा। राजमा को आप मैं दिखा देती हूँ, आप देख लीजिए। ये हमारे किडनी के शेप का भी होता है, तो ये हमारे किडनी के लिए बहुत ही बेनिफिट्स होता है। आप इस खाने में भी इसका सेवन करें तो ज़्यादा आपको रिजल्ट मिलेगा। आपको क्या करना है कि एक राजमा लेना है और इसको पेपर टेप पे ऐसे लगाना है। उसके बाद जो मैंने किडनी का बनाया है लोकेशन, यहाँ पे आपको इसको ऐसे लगा देना है। दोनों जगह पे लगाना है इसको, जैसे इसमें मैंने लगाया है सेम वैसे ही।
देख लीजिए मैंने यहाँ पे राजमा लगा दिया है इस हैंड में। आपको सेम ट्रीटमेंट राइट हैंड में भी करना है, बाईलेटरल है ये दोनों। तो आपको ये ट्रीटमेंट करके अपने आपकी जो एल्बो की समस्या है इसको ठीक कर सकते हैं। ये ट्रीटमेंट आप जब भी करेंगे तो इस बात का ध्यान रखिए कि आप जो ये सीड अप्लाई करेंगे मेथी का दाना, तो हाथ गीला ना होने पाए, क्योंकि हाथ जब गीला हो जाएगा तो ये सीड फूल जाएगा, फूलने के बाद ये नरम हो जाता है, तो फिर ये पॉइंट पे प्रेशर नहीं जाएगा और प्रेशर नहीं जाएगा तो आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी। तो इसलिए इसको लगाने के बाद आपका हाथ गीला ना हो। आप छः घंटे के लिए लगा के रखिए, छः से आठ घंटे रात को सोते टाइम पे ट्रीटमेंट करिए। और मैग्नेट भी आपको छः घंटे के लिए लगाना है, छः से आठ घंटे के लिए इसको भी लगा सकते हैं आप। इसको भी रात को सोते टाइम पे लगाइए। नहीं मैग्नेट तो आप राजमा का इस्तेमाल करें दोनों हाथ में। यहाँ पे किडनी का कोरस्पॉन्डेंस राइट हैंड में, ये लेफ्ट हैंड का मैंने बताया, बाईलेटरल एक्यूप्रेशर पॉइंट है। तो इससे आप अपने एल्बो की समस्या को घर बैठे ठीक कर सकते हैं। हर चीज़ में दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, नेचुरल ट्रीटमेंट से अपने आप को हेल्दी रख सकते हैं आप। आप भी किसी समस्या से परेशान हैं तो कमेंट में ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.